Hello everyone, welcome to E one S D point. So friends, आज की दो बड़ी अपडेट्स के साथ हम यहाँ पर आ चुके हैं। दो बहुत ही बड़ी अपडेट्स यहाँ पर आप लोगों के लिए रहने वाली हैं, जिसमें कि आप देख सकते हैं दिया गया है कि प्रदेश में होंगी पाँच हज़ार स्टाफ नर्सों की भर्ती। तो ये यहाँ पर जो है बहुत ही बड़ी खबर रहने वाली है आप लोगों के लिए। स्टाफ नर्सों की भर्ती जो होने वाली है उसके लिए यहाँ पे जो स्टाफ नर्स के कैंडिडेट्स हैं जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पे बहुत ही बड़ी खबर रहने वाली है। और साथ में एक और बड़ी अपडेट यहाँ पर हम इस वीडियो में कवर करने वाले, तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखें, सारी जानकारी आपको प्रोवाइड की जाएगी। आज की डेट की ये दो बड़ी और इम्पोर्टेंट खबर हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं। तो फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे हमारे द्वारा अपलोड किए किसी भी प्रकार की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो फ्रेंड्स, चलते हैं दोनों अपडेट्स की तरफ। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पहली वैकेंसी यहाँ पे जो नोटिफिकेशन है वो है, आप ऊपर हेडिंग दे सकते हैं, प्रदेश में होंगी पाँच हज़ार स्टाफ नर्सों की भर्ती, यानी कि कहाँ पे भर्ती होने वाली है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं I P H S के मानक पूरा करने के लिए चलेगा भर्ती अभियान। अमर उजाला ब्यूरो की ये कटिंग है और आप देख सकते हैं देहरादून से ये नोटिफिकेशन जारी की गई है, देहरादून से ये खबर आ रही है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले 1160 Staffnurse कार्यरत हैं, वर्तमान में 371 पद खाली। तो यहाँ पर जो है 1160 Staffnurse कार्यरत और 371 जो पद खाली हैं उसके लिए यहाँ पे जो है भर्तियाँ अभी जल्द ही होने वाली हैं। यहाँ पे दिया भी गया वर्तमान में स्टाफ नर्सों के 371 पद खाली हैं। पहले चरण में जिला अस्पतालों में मानकों के अनुसार विशेषज्ञ डॉक्टरों की नियुक्ति करने के लिए प्रक्रिया चल रही है। डॉक्टर अमिता उप्रेती, महानिदेशक स्वास्थ्य विभाग देहरादून की तरफ से ये यहाँ पे वैकेंसी जो है रहने वाली है और ये नोटिफिकेशन यहाँ से जारी की गई है। अब इसके बाद यहाँ पे जो इसके बाद एक और हेडिंग यहाँ पे आप देख रहे हैं, स्टाफ नर्सों के क्या मानक हैं वो भी यहाँ पे दिए गए हैं। तो पहले इसको कवर कर लेते हैं, इसके बाद पूरी नोटिफिकेशन को यहाँ पे कवर करेंगे। तो यहाँ पे दिया गया है I P H S मानकों के अनुसार 100 बेड की क्षमता के जिला अस्पतालों में 45 Staffnurse होना चाहिए, यानी कि जो 100 बेड 100 बेड हॉस्पिटल है उनमें कम से कम 45 Staffnurse होना चाहिए। इसी तरह 200 बेड पर 90, 500 बेड पर 225 Staffnurse की नियुक्ति की जानी, जबकि 31 से 50 बेड के उप जिला अस्पताल में 20 Staffnurse और इक्यावन से 100 बेड के अस्पताल में 30 नर्स होने चाहिए। तो ये हैं इसके मानक। अब यहाँ पे पूरी नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं दिया हुआ है। प्रदेश में बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराने के लिए 5000 स्टाफ नर्सों की भर्ती की जाएगी, यानी कि उत्तराखंड में बहुत ही जल्द यहाँ पे 5000 वैकेंसी जो हैं आने वाली हैं। किस किस चीज़ के लिए? Staffnurse के लिए। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छी और बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। इसके लिए स्वास्थ्य निदेशालय जल्द ही प्रस्ताव बनाकर शासन को भेजेगा। इंडियन पब्लिक हेल्थ स्टैंडर्ड यानी I P H S के मानकों को पूरा करने के लिए प्रदेश के सरकारी सरकारी अस्पतालों में वर्तमान में कार्यरत स्टाफ नर्सों के अलावा 5000 नर्सों की और ज़रूरत है। यानी कि अभी जो 1160 वर्तमान में कार्यरत हैं कैंडिडेट, उनके उसके अलावा 5000 और स्टाफ नर्सों की ज़रूरत यहाँ पर पड़ने वाली है। इन पदों को भरने के लिए स्वास्थ्य विभाग को कम से कम 4 से 5 साल का समय लग सकता है।
और ये जल्दी भी हो सकती है यहाँ पे जैसा कि बोला जा रहा है, लेकिन ये जल्द ही यहाँ पे भर जाए क्योंकि जो पेंडेमिक चल रहा है, कोरोना जैसी महामारी चल रही है, उसको देखते हुए यहाँ जल्द ही जल्दी वैकेंसी रहने वाली है। और फिर आगे यहाँ पे देख सकते हैं विभाग एक साल में एक हज़ार नर्सों की नियुक्त करने का को अभियान के तौर पे चलाएगा। तो यहाँ पर पर ईयर जो है कम से कम एक वन के यानी कि एक हज़ार वैकेंसीज जो है Staffnurse की फिल की जाएंगी। त्रिवेंद्र सरकार ने प्रदेश में स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार करने के लिए I P H S मानकों को लागू करने के लिए I P H S मानकों को लागू करने का निर्णय लिया है। शासन की ओर से इस संबंध में शासनादेश भी जारी किया गया है। पहले चरण में जिला अस्पतालों में विशेषज्ञ डॉक्टरों की तैनाती के लिए स्वास्थ्य विभाग ने प्रक्रिया शुरू कर दी है, लेकिन I P H S मानकों को पूरा करने के लिए सबसे बड़ी अड़चन Staffnurse की कमी है। वर्तमान में 1531 Staffnurse के स्वीकृत पदों में से 1160 नर्स ही कार्यरत हैं, जबकि तीन सौ इकहत्तर पद खाली पड़े हैं। विभाग को I P H S मानकों के अनुसार 5000 Staffnurse की जरूरत है। इसके लिए विभाग प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, उप जिला चिकित्सालय और जिला अस्पतालों में बेड क्षमता के आधार पर Staffnurse का प्रस्ताव तैयार कर रहा है। बता दें कि सरकार ने I P H S के मानकों के अनुसार सरकारी अस्पतालों की श्रेणी में निर्धारित कर चिकित्सकों व अन्य स्टाफ की संख्या तय की है। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छी वैकेंसी जो है Staffnurse की आने वाली हैं। हर साल यहाँ पर कम से कम 1000 वैकेंसी यहाँ पर जो है Staffnurse की फिल की जाएंगी। उत्तराखंड में, यूके में ये वैकेंसी रहने वाली हैं। तो ये बहुत ही बड़ी खबर आज की डेट की है। अब बात करते हैं जो दूसरी बड़ी अपडेट है उसकी उसकी। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं अमर उजाला की ये कटिंग है, प्रयागराज सिटी ऊपर आप देख सकते हैं। और आज की डेट की ये बड़ी नोटिफिकेशन 18 जनवरी की नोटिफिकेशन, कार्यालय मुख्य चिकित्सा अधीक्षक टीबी सप्रू चिकित्सालय प्रयागराज से नोटिफिकेशन जारी की, विज्ञप्ति जारी की गई है। यहाँ पर वैकेंसीज जो हैं आ चुकी हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी खबर यहाँ पे दी गई है। दिनांक छः एक दो हज़ार बाईस को जिला स्वास्थ्य समिति प्रयागराज द्वारा प्राप्त अनुमोदन स्वीकृति के अनुपालन में टीबी सप्रू अस्पताल प्रयागराज में कोविड नाइन्टीन में कार्य करने हेतु राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन कार्यक्रम के अंतर्गत रिक्त संविदा पदों हेतु विशेषज्ञ चिकित्सकों की नियुक्ति वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से की जानी, जिसका विवरण निम्नवत है। तो, तो यहाँ पर टीबी सप्रू जो अस्पताल है प्रयागराज में कोविड नाइन्टीन के अंतर्गत कार्य करने हेतु जो है यहाँ पर संविदा पदों पर नियुक्त किया नहीं, जिसमें आपके विशेषज्ञ चिकित्सकों की नियुक्त की जाएगी। और यहाँ पर डायरेक्ट इंटरव्यू है, यानी कि इंटरव्यू के माध्यम से इसका जो है पद भरे जाएंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पद कौन-कौन से हैं, तो चार टोटल पोजीशन है यहाँ पे, जिसमें कि फिजिशियन, निश्चेतक, बाल रोग विशेषज्ञ और मेडिकल ऑफिसर के पद रहने वाले हैं। अब यहाँ पे फिजिशियन आप देख सकते हैं M B B S, M D, master of medicine है और इनकी जो है पद संख्या कितनी, दस पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है। निश्चेतक के लिए भी M B B S, D A, M D है एनेस्थीसिया से, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। चौदह पोस्ट यहाँ पर रहने वाली हैं। बाल रोग विशेषज्ञ यानी जो पीडियाट्रिक जो है पीडियाट्रिक्स के लिए, तो यहाँ पे एम डी पीडिया हो या एम बी बी एस हो तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। चार पोस्ट इसकी रहने वाली हैं। और मेडिकल ऑफिसर की आप देख सकते हैं अट्ठाईस वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली हैं। बी एच एम एस है, आप बी एम एस हैं या एम बी बी एस है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं।
तो अब यहाँ पे आवेदक हेतु दिशा निर्देश दे दिए गए हैं। उपरोक्त पदों हेतु संविदा पर तैनाती पूर्णतया अस्थायी है एवं निश्चित मानदेय पर की जाएगी। यह नियुक्त इकतीस तीन दो हज़ार बाईस तक के लिए होगी। इच्छुक उम्मीदवार दिनांक इक्कीस एक दो हज़ार बाईस को पूर्वाह्न ग्यारह बजे से दो बजे तक तब टीबी सप्रू हॉस्पिटल प्रयागराज में वॉक इन इंटरव्यू के लिए उपस्थित हो सकते हैं। तो ऊपर जो भी पद दिए गए हैं चारों, इनमें जो भी कैंडिडेट अगर एलिजिबल है और अप्लाई करना चाहते हैं तो 21 जनवरी को यहाँ पर 11 बजे से पहले पहले यहाँ पर जो है पहुँच कर और दो बजे तक जो है टीबी सप्रू हॉस्पिटल में पहुंचकर अपना वॉक इन इंटरव्यू के लिए उपस्थित होते हैं। इस दिन आपका इंटरव्यू होने वाला है 21 जनवरी को यहाँ पर आपका इंटरव्यू रहने वाला है। 21 जनवरी को आपका इंटरव्यू यहाँ पर रहने वाला है। अब यहाँ पे फिर देख सकते हैं आगे दिया गया इच्छुक अभ्यर्थी वॉक इन इंटरव्यू के समय नवीनतम बायोडाटा, वांछित मूल अभिलेख, रजिस्ट्रेशन, दो नवीनतम कल, कलर फोटोग्राफ तथा वांछित प्रमाण पत्रों की स्वप्रमाणित प्रतियों के साथ दो सेट के साथ साक्षात्कार में प्रतिभाग कर सकते हैं। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट बता दिए गए क्या क्या ले जाना है आपको, समय से अपने अभिलेख ले जाने हैं, बायोडाटा ले जाना है, दो फोटो ले जानी है और भी जो एक्सपीरियंस वगैरह है वो आपको ले जाना है और दस सेट बनाकर यहाँ पर ले जा ले जाना है आपको। यह पद पूर्णतया नियत मानदेय पर संविदा शर्तों के अधीन है, यानी कि आपको बताया गया कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है, संविदा पर भर्ती रहने वाली है, स्थायी कर का कोई दावा स्वीकार नहीं होगा। भर्ती प्रक्रिया के किसी भी स्तर पर रिक्त पदों की संख्या में परिवर्तन हो सकता है। अब यहाँ इसके अलावा और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे दे दिए गए हैं, आप इसको रीड कर सकते हैं। कोई भी प्रतिकूल तथ्य पाए जाने पर चयनित अभ्यर्थी की संविदा बिना किसी पूर्व सूचना नोटिस के समाप्त की जा सकती है। साक्षात्कार हेतु किसी भी प्रकार का यात्रा भत्ता देय नहीं होगा। इच्छुक अभ्यर्थी की आयु विज्ञान प्रका, विज्ञापन प्रकाशित होने की तिथि से पैंसठ वर्ष से अधिक न हो। मेडिकल ऑफिसर पद के लिए एमबीबीएस अभ्यर्थी को वरीयता दी जाएगी। एमबीबीएस अभ्यर्थी न मिलने पर ही बीएचएमएस बीएमएस को नियुक्त किया जाएगा, यानी कि मेडिकल ऑफिसर के जो पोस्ट है उनमें एमबीबीएस कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पे वरीयता मिलेगी और यदि एमबीबीएस नहीं मिलते तो ही यहाँ पे बीएचएमएस बीएमएस की नियुक्त की जाएगी। सो फ्रेंड्स, ये दो बड़ी ही आज की अपडेट रहने वाली है आप लोगों के लिए। दो बड़ी अपडेट्स मैंने आज इस वीडियो में कवर की हैं। बहुत ही अच्छी वैकेंसीज हैं, बहुत ही ज़बरदस्त भर्ती यहाँ पर हैं। तो जो भी कैंडिडेट्स एलिजिबल हों दोनों में वो वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, पूरी नोटिफिकेशन को हमने यहाँ पे पूरी विज्ञापन, पूरी कटिंग को यहाँ पर हमने कवर किया। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।